खुली मनाने के विशे में बहुत सारी कथाएं हमें पुराणों से मिलती हैं तो उनमें से एक कथा आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं एक आकशवाणी होई कि कंस को मारने वाला गोकुल में जन्म ले चुका है, अताब कंस ने इस दिन गोकुल में जन्म लेने वाले हर शिशु की हत्या कर देने का आदेश दे दिया। इसी आकाशवाणी से भैवेत कंस ने अपने भांजे कृष्ण को भी मारनी की योजना बनाई और इसके लिए पूतना नामक राक्षसी का सहारा लिया। पूतना मंचाहा रूपधारन कर सकती थी। उसने सुन्दा रूपधारन कर अनेक शिशूं को अपना विशाक्त स्तनपान करा मौत के घाट उतार दिया। फिर वह बाल कृष्ण के पास जा पहुँची। किन्तो कृष्ण उसकी सच्चाई को जानते थे और उन्होंने पूतन पूतना वद के उपलक्ष में होली मनाई जाने लगी। तो ये थी होली की एक पौराणी कथा जो आज हमने आपको सुनाई। इस तरह की पौराणी कथाएं सुनने के लिए हमारे चैनल प्रियांका सिंग ऑफिस्यल को लाइक करें, शेर करें और सब्सक्राइब करें। धन चैनल इवान